मुझे अभी आ, मैं अभी अवगत हुआ हूँ कि Expose India का चार साल उत्तर प्रदेश में पूरा हो गया है। मैं आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ कि इसी तरह आप सही समाचार अपने पब्लिक के बीच में रखेंगे और सक्रिय होके आप हर प्रकार की सूचनाएं प्राप्त करके आप अपने आप को आगे बढ़ाएंगे। मेरे आपके बहुत बहुत शुभकामनाएं।
वैश्विक महामारी कोरोना में एक पुलिस ही है जो सबसे आगे खड़ी रहती है, चाहे वो कानून व्यवस्था का पालन कराना हो या फिर लॉकडाउन का पालन कराना हो। किस तरीके से हमारी पुलिस काम कर रही है और कितना तैयार है और पुलिस के लिए क्या सुविधाएं हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अपर पुलिस महानिदेशक एस एन साबत जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Expose India में। सर, जिस तरीके से जो कोरोना महामारी फैल रही है, पुलिस की जो भूमिका है वो काफ़ी सराहनीय है, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि पुलिस के जो कर्मचारी हैं उतनी सुविधाएं उनको नहीं मिल रही। सर, क्या करें सर?
ये कोरोना का दौर जब से शुरू हुआ है, हम लोग विशेष सतर्कता कर रहे हैं। सभी police station, police line, police के समस्त ड्यूटी पॉइंट्स, ये सबको सैनिटाइज किया जाता है, रेगुलरली किया जाता है। प्रत्येक थानों में एक एक कमेटी बना के उसको रोज चेक किया जाता है। उनके रहने का स्थान बैरक, उनके जो शौचालय और उनके जो मेस और जो कार्यालय का जो विभिन्न कॉमनली यूज स्थान है, इसको प्रॉपरली सैनिटाइज किया जाता है। उसके लिए सरकार द्वारा फंड भी उपलब्ध कराया गया है। समय समय पर दो बार हम लोगों ने प्रत्येक जिले में सफिशिएंट मात्रा में मास्क, सैनिटाइजर आदि उपलब्ध करा दिया गया है। तो इस प्रकार पुलिस फ्रंटलाइन वर्कर होने के कारण, क्योंकि संपर्क में आते हैं, आने का संभावना रहता है, तो इसीलिए इसको विशेष प्रिकॉशन लिया गया है। इसके साथ साथ जो हमारा कोरोना के लिए जो हॉटस्पॉट्स एरिया में जो अंदर जाते हैं, जो हमारा स्वास्थ्य टीम के साथ जाते हैं, उनके लिए हम लोग पीपी किट वगैरह भी उपलब्ध करा रखे हैं, जहाँ पे आवश्यकता हो उसको उनको यूज कर रहे हैं। और उसके साथ साथ एक ट्रेनिंग समय समय पर एवं ब्रीफिंग मौके पर भी विभिन्न अधिकारियों के द्वारा, हम लोगों के द्वारा, सबके द्वारा किया जाता है, ताकि ये सभी हमारे जवानों को ये पता रहे, नॉट ओनली उनको, उनके आसपास में संपर्क में आने वाले सभी लोगों को वो एजुकेट करे कि किस प्रकार सतर्कता रखना आवश्यक है। तो ये इसके कारण ये है कि अभी तक हमारे जोन में सिर्फ एक पुलिस कर्मी जो है इसमें संक्रमित हुआ है, वो भी इस जोन में कार्य करते हुए नहीं हुआ है, वो अपना घर छुट्टी पे गया हुआ था एक दूसरे जनपद में जहाँ पे उसको संक्रमण हुआ था, उसको भी क्वारंटाइन कर दिया गया। तो ये है।
सर, लगातार देखा जा रहा है जब से ये वैश्विक आपदा आई है तब से लगातार पुलिसकर्मी जो है ड्यूटी कर रहे हैं, ऐसे में छुट्टियां नहीं मिल पा रही हैं, वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, उन पुलिसकर्मियों के लिए क्या कर रहा है पुलिस डिपार्टमेंट?
ये निश्चित रूप से पुलिस के लिए बहुत बड़ी चुनौती है, लेकिन ये बहुत बड़ा सेवा का अवसर भी है कि लोगों के लिए किस प्रकार कार्य करके अपना जो श्रेष्ठता को ये दिखाएं कि अपने जनसेवा में हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं, तो उसको दिखाने का भी एक समय है।
सर, जिस तरीके से बड़े शहरों में अगर देखा जाए तो इस तरह पुलिस मुस्तैद है क्योंकि संख्या बल भी यहाँ ज़्यादा है, लेकिन छोटे कस्बे हैं उनमें कहीं ना कहीं पुलिस की संख्या बल की कमी हो रही है, उसके लिए किस तरीके से मैनेज हो रहा है सर?
जो हमारे पास जनशक्ति कुल उपलब्ध है उस जनशक्ति को ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करना है, कैसे बेस्ट यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। चुनौती बहुत सारे हैं, आप जानते हैं स्पेशल ट्रेन्स भी आ रहे हैं, तो उन्हीं का जो हमारे साथी आ रहे हैं उनको विभिन्न बसों में अपने डेस्टिनेशन में भेजना है, उसके लिए विशेष व्यवस्था करना पड़ता है। आप देख रहे हैं कि जो विभिन्न अन्य प्रदेश से जो कामगार श्रमिकगण भी आ रहे हैं, तो उनको भी अपने डेस्टिनेशन में बसों के माध्यम से या गाड़ी करा के उनको पहुंचा जा रहा है। एक्सीडेंट्स का खतरा रहता है क्योंकि रास्ते में आवागमन गाड़ियों का ज़्यादा है, तो उसको भी बचाने के लिए पूरा प्रयास किया जाता है। उसके साथ साथ अन्य जो पुलिसिंग का कार्य उसको भी किया जाता है। तो निश्चित रूप से ये बड़ा चुनौती का समय है, लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि पुलिस फोर्स उसके लिए पूरा सतर्क है और सभी अच्छे ढंग से अपना संपादन कर रहे हैं।
सर, महिला पुलिसकर्मियों की एक बहुत बड़ी भूमिका देखने को मिल रही है इसमें, फैमिली को छोड़ के, बच्चों को छोड़ के लगातार ड्यूटी कर रही हैं, क्या उनको कुछ रियायत मिलेगी आने वाले समय, क्योंकि लगातार उनकी ड्यूटी लग रही है, छुट्टियां मिल नहीं रही हैं, ऐसे में उनको अपने परिवार को भी टाइम देना है, क्या इसके लिए विभाग को सोच?
इस समय सभी लोग लगे हुए हैं और उनको हम विशेष सराहना करना चाहेंगे। वो हमारे जितने महिला पुलिसकर्मी और बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे हैं, स्वयं को वो स्वस्थ रखकर और उसके साथ अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन कर रहे हैं, चाहे घर में भी कर रहे होंगे, चाहे अपने कार्यक्षेत्र में भी कर रहे हैं, उनको मेरा बहुत ही सराहना है। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ अपर पुलिस महानिदेशक लखनऊ क्षेत्र एस एन साबत जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जो पुलिस है वो अग्रिम पंक्ति में खड़ी है, सबसे आगे वो योद्धा हैं जो लड़ रहे हैं इस महामारी से, और इसके लिए खास तौर पर व्यवस्था की गई है, सैनिटाइजेशन करवाया जा रहा है पुलिस पुलिस स्टेशनों को, और साथ ही में मास्क, सैनिटाइजर ये सभी पुलिसकर्मियों को उपलब्ध कराया जाए ताकि संक्रमण का खतरा फोर्स में ना आए, क्योंकि अगर फोर्स में संक्रमण हो गया तो इस स्थिति को संभालना वाकई भयावह हो जाएगा। राजधानी लखनऊ से कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं अथर्व रस्तोगी, Expose India के लिए।
Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.